इस बार चात्रों ने मिलकर विश्विद्याले में बढ़ी हुई फीस के विरोध में हंगामा किया आक्रोशित चात्रों को रोकने के लिए सुरक्षा कर्मियों को वाटर कैनन तक चलाना पड़ा नहीं किसी से विख मांचे नहीं किसी से विख मांचे जैन्यो एक बार फिर जंग का मैदान बना हुआ है छात्रों का हुजो नारे बाजी कर रहा है तख्तियां उछान रहा है सामने पुलिस कर्मी है जो उग्र चात्र चात्राओं को रोकने का प्रयास कर रही है मगर चात्रों का गुस्सा आसमान पर है यहां 40-30 बच्चे हैं जो बहुत गरीब तक पे से आते हैं यहां पर सबसीडाइज होता है होस्टल भी हर चीज ताकि गरीब पर सके अगर यहां छे साथ हजार होस्टल भी आ जाएगा तो कोई घरीब कैसे पड़ेगा जब यह बोल रहे हैं कि हमें रेविन्यू जनरेट करना है हमारे पास पैसा नहीं है यूजी सी को देने के लिए तो जेन्यू क्या मचीन है जन्यू में यह हंगामा इसलिए बर्पा है क्योंकि विश्विद्याले प्रशासन ने फीस में इजाफा कर दिया है कितनी फीस बढ़ाई गई है कि हंगामा मच गया देखिए पहले सिंगल बेट के कमरे का किराया 10 रुपे प्रतिमाह था सर्विस चार्ज पहले 0 था अब 17 सुरुफे लगेंगे में सिक्योर्टी मनी पहले 5500 थी अब 12,000 होगी हमारे दिमांड यह है जो होस्टल फीस थी वही रहे जो की 900 परसन बढ़ाई गई है वो नहीं बढ़ाई है आरोप है कि 29 अक्टूबर को फीस विरिधी पर वीसी ने बैठक बुलाई थी लेकिन चातर संग के पदाधिकारियों को बैठक में बुलाया नहीं गया होस्टल प्रतिनीधियों को भी शुल्क विरिधी बैठक में नहीं बुलाया इसके बाद हंगामा हो गया लेकिन जिस वाक्त हंगामा हो रहा था उसी वाक्त वसंद कुंज के ओल इंडिया काउंसिल आव टेक्निकल एजुकेशन यानि AICTE ओडिटोरियम में भारत के उपर राष्ट पती वेंकाया नाइडू दिक्षान समारोह में छातरों को डिग्रिया बाँट रहे थे अंदर कारक्रम चल रहा था और बाहर छातर हंगामा कर रहे थे 15 दिन से क्लास नहीं चल रहा हमारा 15 दिन से गाईव हैं, हमने उनसे बार बार रीक्वेश्ट गिया आप हमारे पास आओ, हमसे बात करो, ये सर ये वी सी जेनियों की लेगिसी को खत्म करना चाहते है बड़ी हुई फीस पर चात्रों का गुस्ता साथ में आसमान पर है देखना होगा कि विश्विद्याले प्रशासन इस गुस्ते को कैसे शांत करता है चरागोठी दिल्ली आज तक